Welcome back to Bloom Garden friends. Winter vegetables का सीज़न आ रहा है और उनके बीज लगाने की तैयारी शुरू हो गई है। और देखिए यहाँ मैंने भी कुछ तैयारी की है। ये देखिए कुछ सब्जियों के बीज हैं और ये भिंडी की है, समर स्क्वैश है, यहाँ अभी भी लग जाता है। ये तरोई है और इस साइड ये कुकम्बर ककड़ी की है, यहाँ अभी भी लग जाता है। और ये स्पंज गोर्ड है, नेनुआ जिसे कहते हैं। और इधर ये बॉटल गॉर्ड है, लौकी, और बिटर गॉर्ड भी है, करेला। और इसके पीछे एक पैकेट है, ये है बैगन की बीज। ये सभी बीज हमारे लास्ट सीज़न के बचे हुए हैं। और कल मैं नर्सरी गई थी तो कुछ नर्सरी से भी लेकर आई हूँ। और ये देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट मेरे गार्डन का सामान, ये प्रूनर लेकर भी आई हूँ। बिल्कुल ऐसा ही मेरे पास था लेकिन वो कहीं मिल नहीं रहा है, कहाँ खो गया। और एक छोटा सा था, उसी से काम चला रही थी। तो आज मैं ये उसी तरह बड़ा साइज़ का प्रूनर लेकर आई हूँ। और ये देखिए कुछ Seeds भी लेकर आई हूँ। और ये सारी Seeds हर्ब्स हैं, ग्रीन leafy vegetables की हैं, छः पैकेट हैं ये। और देखिए ये पहली पैकेट है, पालक की सीड है। और पालक का आप की पास ज़मीन है तो आप पालक लगाइए, अगर छोटी सी बालकनी भी है तो भी आप पालक लगा सकते हैं। पालक लगाने के लिए आप छः इंच डीप पॉट में भी उगा सकते हैं पालक को। ये दूसरी पैकेट में ये पार्सले है और देखने में तो धनिया की तरह इसकी Seeds नहीं है, लेकिन इसकी लीव्स जब ग्रो होती है तो हरी धनिया की तरह ही होती है। बस हरी धनिया से ये थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखती है और ज़्यादा दिन तक ये टिकी रहती है, घर में आप स्टोर करके रखिए तो। और इसका यूज़ सैलड में बहुत होता है आजकल। और ये हमारी इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करते हैं और हमें बहुत सारी बीमारियों से लड़ने के लायक बनाते हैं। आप इनको छः इंच डीप पॉट में ग्रो करें, बहुत अच्छा पार्सले ग्रो होता है। और ये तीसरी पैकेट में ये है मूली, मूली की सीड है। और मूली की लीव्स और मूली दोनों ही सैलेड में हम लोग यूज़ करते हैं। मूली की अच्छी ग्रोथ के लिए आप इसे 12 इंच डीप पॉट में लगाएं तो बहुत अच्छी मूली भी बनती है और इसकी लीव्स भी बहुत अच्छी होती है। और इसकी पॉटिंग सॉइल आप लाइट और वेल ड्रेन रखें तो मूली भी अच्छी तैयार होती है। और इसके अलावा देखिए मैंने कुछ लास्ट ईयर की मूली की Seeds भी अपने पास रखी है। और ये जब मूली मैच्योर हो जाती है तो उसमें फ्लावर्स लगते हैं, फिर उसी में ये Seeds बनते हैं और इस फली बनती है और उसी में ये Seeds बनते हैं।
और ये फोर्थ पैकेट है इस साइड, इसमें जर्जील है, इसको इंग्लिश में अरिगुला बोलते हैं। देखिए इन्होंने जी ए आर लिखा है तो मैं लिख दूंगी सही स्पेलिंग। और यहाँ गल्फ़ में, ओमान में भी ये सैलड में बहुत यूज़ होता है, हर जगह आजकल सैलड में इसका यूज़ होता है। और मैं हमेशा बाज़ार से लेती हूँ। फ़र्स्ट टाइम इसकी सीड लेकर आई हूँ, देखती हूँ लगाकर लगती है क्या मुझसे। और इसका टेस्ट बिल्कुल मूली के पत्ते जैसा होता है और बहुत ही ये फ़ायदेमंद होती है, तो आप लोग भी लगाकर देखें इसको। और ये पांचवी पैकेट में अनियन है, वाइट अनियन इसमें लिखा है। मेरे पास पहले का हाफ डब्बा देखिए रखा है, लेकिन फिर भी नर्सरी वाले ने बोला ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है तो आप ले जाइए, तो मैं लेकर आई हूँ। और ये सिक्स्थ पैकेट है धनिया, आप लोग देखते ही पहचान गए होंगे। और इसको आप सभी ने कभी ना कभी ज़रूर लगाया होगा, और ना लगाया हो तो इस बार ज़रूर लगा लें धनिया आप लोग। और बहुत ही Easy To Grow है और आप इसे छः इंच के पॉट में भी लगा सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास गार्डनिंग बॉक्स में मेरे काफ़ी Seeds पड़े हैं लास्ट सीज़न के। ये देखिए इसमें ये मूली और कुछ दूसरे Seeds फ्लावरिंग प्लांट्स के हैं। और ये जाफरी की Seeds हैं, मैरीगोल्ड के। ये देखिए ये लास्ट ईयर के हमारे जो प्लांट सूख गए थे उनकी Seeds मैंने बाद में कलेक्ट करके रखा है इसमें, अभी देखती हूँ इस साल लगाकर। और ये इसके बॉटल के अंदर छोटे-छोटे ये पेटूनिया का है। और एक दूसरा बॉटल है उसमें मैंने कॉक्सकॉम की सीड रखी हुई है। और इसके अंदर ये देखिए ये कॉक्सकॉम है। इसके अलावा भी बहुत Seeds इस बॉक्स में है। और देखिए ये सहजन की Seeds हैं, ये, ये सहजन की Seeds हैं। और भी बहुत ज़्यादा इसमें Seeds गिरी हुई है या मैंने ऐसी डब्बे में डाल दिया है। तो फ्रेंड्स आप लोग Seeds लगाना शुरू कर दें, सीज़न आ गया है। फ्रेंड्स उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।